लगातार लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें इनसाइट स्टडी फोरम चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन में ऑल को सभी नोटिफिकेशंस पाने के लिए।
नमस्कार, welcome to insight study forum. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इससे पहले वाले वीडियो में टेन क्वेश्चंस डिस्कस किए गए थे, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, गंगा एक्शन प्लान को लाने का उद्देश्य किसके सुधार हेतु है, यानी किस चीज में सुधार की आवश्यकता थी, तो उसलिए गंगा एक्शन प्लान को लाया गया था। तो आपके पास ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है जल की गुणवत्ता, यानी वाटर की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए इसको लाया गया था। दूसरा ऑप्शन है जल का वेग, यानी जो जल का बहाव होता है, जल की जो वेलोसिटी होती है उसके लिए। तीसरा है जल की प्रचुरता, यानी जल का जो अमाउंट है उसके लिए। और चौथा ऑप्शन है जल का तापमान। अब देखिए, अगर आपने थोड़ा भी दिमाग इस पे लगाया तो आप बाकी के सभी ऑप्शंस को इजीली एलिमिनेट कर पाएंगे, क्योंकि जल का वेग के लिए तो ऐसा कोई प्लान ये पॉसिबल नहीं है। जल की प्रचुरता के लिए गंगा एक्शन प्लान गलत है ये, और जल का तापमान गलत है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, जल की गुणवत्ता को सुधार करने के लिए गंगा एक्शन प्लान लाया गया था। अगर हम बात करें कि इस प्लान को लाया कब गया था, राजीव गांधी जी की सरकार थी जिस समय, उस समय गंगा एक्शन प्लान को लाया गया था और इसमें लगभग 2000 करोड़ रुपए खर्च किए गए थे, लेकिन ये प्लान फेल हो गया था। इसका मकसद था कि जो गंगा में जो सीवेज से जो गंदगी जाती है और जिस तरीके से गंगा में पॉल्यूशन लगातार बढ़ रहा है और उस समय लगातार प्रदूषण बढ़ रहा था, तो उसको रोकने के लिए, ताकि गंगा का पानी शुद्ध हो पाए, पानी की जो गुणवत्ता है, क्वालिटी है, वो इम्प्रूव हो पाए, उस लिए इसको लाया गया था। लेकिन ये फेल हुआ, ये सफल नहीं हो पाया। तो इसका आंसर करेक्ट है option number A. Question number two आपके सामने लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष जैविक कीटनाशक का उत्पादक है, यानी जो ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं उनमें से कोई ऐसा एक वृक्ष है जो जैविक रूप से कीटनाशक का उत्पादक है। नीम, देवदार, चीड़ या फिर ओक। अब आप लोग कमेंट इसका आंसर कर रहे होंगे। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नीम। और ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम आसानी से कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी जानकारी नीम के बारे में है तो। नीम की अगर हम बात करें नीम हमारे आसपास, अगर आप लोग गांव में रहते हैं या फिर शहर में रहते होंगे तो आपके आसपास नीम ज़रूर आपको दिखाई देगा। और नीम एक बहुत ही मिरेकल प्लांट है, यानी एक चमत्कारी पौधा है जिसके अंदर न जाने कितने प्रकार के मेडिसिनल चिकित्सा से संबंधित गुण पाए जाते हैं, लेकिन हमको उनके गुणों के बारे में अधिक जानकारी नहीं होती है, तो इस वजह से हम इसको इतना वैल्यू नहीं देते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से नीम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नीम की अगर हम बात करें तो नीम का जो साइंटिफिक नेम है, नीम का जो वनस्पतिक नाम है वो क्या है? वो है अजाडायरेक्टा इंडिका। तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछता है कि नीम का साइंटिफिक नेम क्या होता है, तो आप लोग कहेंगे अजाडायरेक्टा इंडिका नीम का साइंटिफिक नेम है। और इससे यानी नीम के प्लांट से हम ढेर सारे पेस्टिसाइड, कीटनाशक उत्पन्न करते हैं, कीटनाशक का उत्पादन करते हैं। अगर हम बात करें कि नीम की जो वैल्यू है, नीम का जो इम्पोर्टेंस है वो हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है, किस तरीके से हम नीम से लाभ उठा सकते हैं, तो सबसे पहली बात यह है, जिन लोगों के स्किन पे अगर कोई प्रॉब्लम है, अगर स्किन पे खुजली इचिंग हो रही है या फिर कहीं पे चोट लग गई है, तो वो नीम की पत्ती को गर्म करके अगर वहाँ पे अप्लाई करेंगे, उससे धोएंगे उसको, तो वो फ़ायदा करता है। दूसरी बात ये, अगर चोट लग जाए, घाव उत्पन्न हो जाए, तो नीम की जो छाल होती है उसको पीस करके वहाँ पे अप्लाई करेंगे तो वो प्रॉब्लम को ठीक कर देगा। उसके अतिरिक्त अगर हम बात करें तो जिन लोगों को जिंजिवाइटिस यानी मसूड़ों में समस्या है, मसूड़े स्वेलिंग कर जाते हैं, सूज जाते हैं, तो ऐसे लोग अगर नीम की पत्तियों को खाते हैं तो उनके मसूड़ों को स्वस्थ करता है वो। उसके अतिरिक्त अगर हम बात करें, अगर किसी व्यक्ति के पेट में काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ी रहती है तो उसके लिए नीम बहुत ही उपयोगी है। और अगर किसी व्यक्ति के पेट में कीड़े हैं तो नीम की जो पत्ती है, अगर व्यक्ति उसका सेवन करता है रोज, तो काफ़ी उपयोगी है वो कीड़ों को मारने के लिए। एक और काफ़ी इसका इस्तेमाल लोग करते थे पहले, वो ये है कि नीम की जो पत्ती है, नीम के सेवन से अबॉर्शन हो सकता है, यानी अगर बर्थ कंट्रोल के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो नीम के बहुत सारी उपयोगी गुण हैं। आप लोग अगर नीम की पत्ती एक या दो मॉर्निंग में उठ करके अगर खाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्थ बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नीम। ठीक है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे नीम का साइंटिफिक नेम क्या होता है, अजाडायरेक्टा इंडिका। तो आपसे मैं कुछ क्वेश्चंस पूछता हूँ साइंटिफिक नेम के, और I hope कि आप लोग उसके आंसर कमेंट में ज़रूर लिखेंगे। ठीक है, मैं देखूंगा, मैं चेक करूंगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे मैं पूछ रहा हूँ, आम फलों का राजा क्या होता है? आम होता है। तो आम का साइंटिफिक नेम क्या होता है? नंबर टू, गेहूं हम लोग बहुत खाते हैं, रोटी हम लोग खाते हैं गेहूं की बना करके, तो गेहूं का साइंटिफिक नेम क्या होता है? नंबर थ्री, धान। धान से हम चावल उत्पन्न करते हैं और चावल बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो चावल जो है उसका साइंटिफिक नेम यानी धान का साइंटिफिक नेम क्या होता है? उसके अतिरिक्त मटर का साइंटिफिक नेम क्या होता है? और आप लोग बताइए कि मेंडल ने, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किस पौधे के ऊपर रिसर्च की थी, किस पौधे के ऊपर अपने प्रयोग किए थे। उसके अतिरिक्त अगर हम बात करें तो आपके आसपास में जो ताल होंगे उनमें कमल जरूर खिलता रहा होगा, और कमल खिलता है कीचड़ में, ऐसा लोग कहते हैं। तो कमल जो है, लोटस, उसका साइंटिफिक नेम क्या है? अब क्योंकि कमल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है because कमल हमारा नेशनल फ्लावर भी है, तो एग्जाम में उसका साइंटिफिक नेम आ सकता है। तो अगर इसी कड़ी में हम बात करें तो बरगद का पेड़ जो होता है, बनियान ट्री, वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसका साइंटिफिक नेम क्या होगा? उसी की कड़ी में अगर हम बात करें तो टाइगर, चीता, हमारा राष्ट्रीय पशु चीता है यानी बाघ है, तो टाइगर हम उसको बोलते हैं, तो टाइगर का साइंटिफिक नेम क्या होगा? उसके अतिरिक्त अगर हम बात करें, हमारा नेशनल जो बर्ड है वो पिकॉक है, मोर है, तो मोर का साइंटिफिक नेम क्या होगा? तो आप इतने क्वेश्चंस का आंसर करेंगे, मैं नीचे कमेंट में चेक करूंगा, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। अब यहाँ पे लिखा हुआ है भू पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत है। तो ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत आप सभी को पता होगा कि ऊर्जा आखिरकार कहाँ से हमको मिलती है और हमारी अर्थ के ऊपर ऊर्जा का सबसे अच्छा स्रोत क्या है। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है ये, लेकिन पूछा गया है यूपी टेट में, तो इसका आंसर हम लोग करेंगे, समझेंगे। तो इसका आंसर है सूर्य, सन, ठीक है। सन जो है वो ऊर्जा का अल्टीमेट, अंतिम स्रोत है। और अगर हम बात करें कि किस तरीके से सूर्य से ऊर्जा आती है जिसका इस्तेमाल हम करते हैं, क्योंकि सूर्य की ऊर्जा का इस्तेमाल डायरेक्टली हम नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो हम कैसे करते हैं? हम करते हैं इनडायरेक्टली। कैसे? जब सनलाइट आती है और वो ग्रीन प्लांट्स पर, यानी इसको हिंदी में कहते हैं हरे पौधे, ठीक है। जब सूर्य का प्रकाश आता है और वह हरे पौधों पर पड़ता है तो हरे पौधे सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं, जिसको हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। और फोटोसिंथेसिस में वो क्या करते हैं? वो कार्बोहाइड्रेट, वो कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन ऑक्सीजन को उत्पन्न करते हैं। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हरे पौधे, क्योंकि हरे पौधों में क्या होता है, हरे पौधों में होता है क्लोरोफिल, और जो क्लोरोफिल होता है वो सूर्य के प्रकाश को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसको अवशोषित कर लेता है, और जिससे पौधे अपना भोजन बनाते हैं, और ये जो कार्बोहाइड्रेट है ये पौधे का भोजन हो जाता है, और बदले में निकलती ऑक्सीजन है जो हम यूज करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। अब होता क्या है, जो पौधे ने अपना भोजन बनाया कार्बोहाइड्रेट, उसका सेवन हम करते हैं। जैसे हम लोग आलू खाते हैं, हम लोग गेहूं खाते हैं, हम लोग बहुत सारे प्लांट्स के ऊपर डिपेंड रहते हैं। तो आखिरकार वो बना कैसे? वो बना सनलाइट के ही द्वारा बनाया गया। तो सनलाइट को हम इनडायरेक्टली इस्तेमाल करते हैं। जैसा हम जानते हैं कि आलू में क्या होता है, आलू में होता है कार्बोहाइड्रेट, गेहूं में क्या होता है, गेहूं में भी स्टार्च होता है, और स्टार्च क्या है, एक कार्बोहाइड्रेट होता है। तो इस तरीके से हम इनडायरेक्टली सनलाइट का इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम यहाँ पे थोड़ी बात करते हैं अलग कुछ जो अब बाकी ऑप्शंस लिखे हुए हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि जो सनलाइट है, सूर्य का जो प्रकाश है, उसको पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है, तो सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 8 मिनट 19 सेकेंड के आसपास का समय लगता है। अगर हम बात करें कि सूर्य की पृथ्वी से डिस्टेंस कितनी है, जैसे मान लीजिए ये है सूर्य और यहाँ पे पृथ्वी है, तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या है, तो इसको हम बोलते हैं वन ए यू। क्या बोलते हैं, एक ए यू बोलते हैं। और एक ए यू का मतलब होता है, ए मतलब होता है एस्ट्रोनॉमिकल और यू का मतलब होता है यूनिट, यानी खगोलीय इकाई बोलते हैं इसको, एक ए यू। और एक ए यू बराबर होता है 15 करोड़ किलोमीटर। तो सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी कितनी है, 15 करोड़ किलोमीटर की है। और आज तक सूर्य के पास में कोई भी नहीं पहुंच पाया है, लेकिन एक सैटेलाइट ऐसा है जो सूर्य के पास में, बहुत पास में पहुंच रहा है। उसका नाम क्या है, अगर आपको पता है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर उसका नाम लिखिएगा, नहीं तो मैं फिर उसका आंसर अगले वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, अगर हम बात करें इसके अतिरिक्त चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा की अपनी कोई खुद की रोशनी होती नहीं है, यानी इसके पास कोई खुद का प्रकाश नहीं होता है। वो क्या करता है, सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करता है पृथ्वी पर, और चंद्रमा का जो प्रकाश है जो परावर्तन के द्वारा उत्पन्न होता है वो पृथ्वी तक पहुंचने में 1.2 सेकेंड का समय लेता है, क्योंकि चंद्रमा हमारे पृथ्वी के बहुत पास में है, बहुत निकट है, इसीलिए 1.2 सेकेंड का समय लेता है मूनलाइट हमारी पृथ्वी पर आने पर। ठीक है, और अगर हम बात करें हमारी अर्थ का जो मून है, अर्थ का जो एक एक्चुअल में वास्तविक सैटेलाइट है वो कौन है? वो है चंद्रमा। ठीक है, अगर हम बात करें शुक्र की, शुक्र को हम बोलते हैं वीनस। तो वीनस जो है, वीनस का कोई सैटेलाइट नहीं है, ठीक है, और वीनस के पास कोई उपग्रह नहीं है। अगर आपसे क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि सूर्य के पास जो ग्रह हैं उनको आप अरेंज करिए, तो ये सन है। सूर्य के सबसे पास में कौन सा ग्रह होता है? मरकरी होता है, जिसको हम बोलते हैं बुध। फिर उसके आगे होता है वीनस, जिसको शुक्र बोलते हैं, और उसके बाद में हम हैं जहां पे बैठ करके आप वीडियो देख रहे हैं, यानी अर्थ, पृथ्वी। ठीक है, और पृथ्वी के आगे हम बढ़ेंगे तो हमको मिलेगा मंगल, जिसको हम मार्स बोलते हैं। और मार्स के आगे जब आप बढ़ेंगे तब आपको मिलेगी क्षुद्र ग्रहों की पट्टी, जहां पे कई सारे क्षुद्र ग्रह हैं। और उसके बाद आपको मिलेगा एक विशाल सा ग्रह, जो हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा गैसीय ग्रह है, उसमें गैसेस भरी हुई हैं। ठीक है, मरकरी से लेकर के मार्स तक जो ग्रह हैं, यानी बुध से लेकर के मंगल तक जितने भी ग्रह हैं उनको हम बोलते हैं लौकिक ग्रह, यानी उन पर चट्टाने हैं, उन पर रॉक्स हैं। लेकिन उसके आगे जितने भी ग्रह हैं उनको हम बोलते हैं गैसियस प्लैनेट्स। वो बहुत विशाल हैं और गैसीय वो ग्रह हैं। ठीक है, तो उसके बाद में जुपिटर, जुपिटर के कई सैटेलाइट्स हैं। कितने? जुपिटर के प्रेजेंट टाइम में 79 सैटेलाइट्स हैं, और उसमें सबसे बड़ा सैटेलाइट है गैनेमीड। ठीक है, क्या है? गैनेमीड सैटेलाइट है। उसके बाद हमारा आता है अगला ग्रह जो है सैटर्न, जिसको हम बोलते हैं शनि, और शनि हमारे सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। अगर हम बात करें कि शनि ग्रह के कौन-कौन सैटेलाइट हैं, तो इसका सबसे जो विशाल सैटेलाइट है, उपग्रह है, वो है टाइटन। और टाइटन के बाद में हम बात करते हैं एक सैटेलाइट है, उसका नाम बड़ा विचित्र है, आप लोगों ने काफ़ी बार टीवी पे उसका नाम सुना होगा, लेकिन किसी दूसरे मैटर में, तो उसका नाम है रिया। उसका नाम क्या है? उसका नाम है रिया। ठीक है, तो जो रिया सैटेलाइट है वो किसका सैटेलाइट है? वो सैटेलाइट है शनि का। तो आप लोग ध्यान रखेंगे। और उसके आगे हम बात करेंगे तो हमको मिलेगा यूरेनस यानी अरुण, और फिर हमको मिलेगा वरुण यानी नेपच्यून, और फिर एक छोटा सा ग्रह है वर्तमान में जिसको हम बोलते हैं बौना ग्रह, तो वो है यम यानी प्लूटो। तो इस प्रकार से आप लोगों ने सूर्य से सारे ग्रह क्रम में देखे। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि इन सभी ग्रहों को आप बड़े से छोटे क्रम में अरेंज करिए। तो आप कैसे अरेंज करेंगे? अगर आप लोग इसका आंसर कमेंट में लिखेंगे तो बहुत ही जान करके अच्छा लगेगा कि आप लोग इतनी मेहनत करते हैं मेरे साथ साथ। चलिए आगे हम बात करते हैं। आपके सामने क्वेश्चन फोर लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है? इसका मतलब कौन सी ऐसी प्लांट है, कौन सा ऐसा वेजिटेशन है जो डिजर्ट में पाया जाता है? आपके पास ऑप्शंस हैं महोगनी, कैक्टस, फर और चंदन। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये, इसका आंसर है कैक्टस। ठीक है, अब यार इतने आसान क्वेश्चंस अगर यूपीटेट पूछता है तो इसमें मतलब प्लस पॉइंट है कि आप लोग इतने आसान क्वेश्चंस को बिल्कुल स्किप ना करें, ये तो आपको करके आना ही है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस हर व्यक्ति करके आएगा। आपको लीड उसमें मिलेगी जो बाकी लोग छोड़ के आएंगे, लेकिन आप करके आएंगे। ठीक है, तो अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो ऐसे क्वेश्चंस जो बाकी लोग छोड़ के आने वाले हैं आप करके आएंगे। ठीक है, ये गारंटी आपको देता हूँ मैं। तो यहाँ पे समझते हैं कैक्टस क्या होता है। कैक्टस एक ऐसा पौधा होता है जिसमें स्पाइक्स होते हैं, जिसमें कांटे होते हैं। कैक्टस की कोई लीफ नहीं होती है। अगर हम बात करें कि किस तरीके से इनकी जो पत्तियां हैं उनका स्पाइक्स में मॉडिफिकेशन हुआ, परिवर्तन हुआ, कांटों में परिवर्तन हुआ। कैक्टस में बहुत ही डेजर्ट में, यानी जो रेगिस्तान का क्षेत्र होता है, मरुस्थलीय एरिया जो होता है, वहाँ पे बहुत गर्मी पड़ती है। जो दिन में जो तापमान बहुत ज़्यादा होता है, तो इस वजह से वहाँ पे अगर जो पत्तियाँ होंगी किसी पौधे में, तो इतनी गर्मी में उन पत्तियों में जितना वाटर है, जितना पानी कंटेंट है, वो सब लूज हो जाएगा और पत्तियाँ सूख जाएंगी, प्लांट सूख जाएगा। तो अपने अंदर पानी को बचाने के लिए प्लांट क्या करता है, पत्तियों को धीरे धीरे कई वर्षों में मॉडिफिकेशन हो गया, परिवर्तन हुआ और वो कांटे बन गए, और बाकी उसका जो तना स्टेम है उसमें पानी को स्टोर करके रखता है वो प्लांट, और उसकी जो जड़ है उसके अंदर भी पानी स्टोर रहता है। तो इस तरीके से पानी का कंजर्वेशन वो प्लांट करके रखते हैं। और अगर कोई एनिमल आएगा तो वो ऐसे प्लांट को खा भी नहीं सकता क्योंकि उसमें कांटे होते हैं, तो कांटों को खाना बहुत मुश्किल वाली बात होती है। तो इसीलिए कैक्टस आपको मरुस्थलीय क्षेत्रों में देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो आपके सामने स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आ रहा होगा, उसको पढ़ते हैं। टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? आपके पास ऑप्शंस हैं वरुण, बुध, शनि, शुक्र।
तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है टाइटन। अभी हमने बात की थी शनि के उपग्रहों के बारे में, तो टाइटन था, रिया था, ये शनि के उपग्रह हैं और जिसमें टाइटन जो है वो शनि का उपग्रह है। आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं, वर्तमान में ऐसा कौन सा ग्रह है जिसके पास में सर्वाधिक उपग्रह हैं? यानी वर्तमान में कौन सा ऐसा प्लेनेट है जिसके पास सर्वाधिक सैटेलाइट्स हैं? क्या जुपिटर है यानी बृहस्पति है, या फिर वो शनि है? इन्हीं दोनों में से इसका आंसर करेक्ट होने वाला है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन आया होगा, उसमें लिखा हुआ है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? यानी किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था? तो इसमें ऑप्शंस आपके सामने लिखे हुए हैं 1982, 1986, 1992, 1996। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है 1986। 1986 में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। अगर हम बात करें किस तरीके से और कैसे हुआ था, हुआ ये था, जैसा हम जानते हैं कि 2-3 दिसंबर 1984 को रात्रि में 2-3 दिसंबर 1984 को भोपाल में भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। यानी भोपाल में यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड नाम की फैक्ट्री से मेथाइल आइसोसाइनेट, कौन सी गैस थी? मेथाइल आइसोसाइनेट नाम की एक जहरीली गैस लीक हुई थी और जिसके रिसाव से काफ़ी ज़्यादा लोग मरे थे वहाँ पे। तो ऐसे बहुत सारे कुछ चेंजेस हुए 84 से 86 तक, और लगातार ऐसे मुद्दे न्यूज़ में बने रहे जिसमें बात की जाती थी कि हमारा जो पर्यावरण है उसका संरक्षण बहुत ज़रूरी है। तो उसी के लिए 1986 में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लाया गया और जिससे हमारे पर्यावरण को सुरक्षित करने की बात की गई और एक काफ़ी बड़ा एक स्टेप उठाया गया था इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लाया गया था, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लाया गया था? क्योंकि वन्य जीवों का संरक्षण बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो फिर क्या होगा, अंधाधुंध तरीके से पोचिंग होगी, लोग शिकारी उनको मारेंगे और इससे क्या होगा, कुछ ऐसी स्पीसीज होंगी वनों में, जंगलों में, जो धीरे धीरे विलुप्त हो जाएंगी। तो उनको बचाने के लिए वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लाया गया था। और कब लाया गया था? उन्नीस में लाया गया था। तो ऐसे क्वेश्चन लगातार आते रहते हैं। जब हम एनवायरनमेंट की क्लास लेंगे और वहाँ पे हम चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तब सारे जितने भी एक्ट लाए गए थे उनकी हम बात करेंगे और आप लोग इसको याद रखेंगे, बिल्कुल भूलेंगे नहीं। आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बायोडीजल की फसल है? ऑप्शंस हैं कपास, जेट्रोफा, गन्ना, आलू। जब भी हम बात करते हैं बायोडीजल की, तो बायोडीजल की जो फसल है वो हमारी इंडिया में जेट्रोफा होती है। कौन सी होती है? जेट्रोफा। अलग अलग कंट्री में अलग अलग फसलों से बायोडीजल बनाया जाता है। जैसे अगर हम बात करें यूरोप में, तो यूरोप में जो सनफ्लावर ऑयल होता है यानी सूर्यमुखी का तेल होता है, उससे वो लोग बायोडीजल बनाते हैं। अगर हम बात करें अमेरिका में, यूएस में, तो वहाँ पे सोयाबीन से वो लोग बायोडीजल बनाते हैं। अगर हम बात करें मलेशिया की, तो मलेशिया में जो पाम ऑयल होता है बहुत ही बेकार टाइप का ऑयल होता है, जो नमकीन वगैरह तली जाती हैं, जो चिप्सेस होती हैं, जो हम लोग चिप्स खाते हैं बड़े मज़े के साथ में, वो पाम ऑयल से तली होती हैं। और जो पाम ऑयल होता है वो हमारी सेहत के लिए बहुत ही हानिकारक होता है, क्योंकि उसके अंदर ट्रांस फैट होता है। आगे हम पढ़ेंगे बायो में कि कौन कौन से फैट ऐसे होते हैं जो हमारे लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं, जिनको हम अगर इस्तेमाल करेंगे तो हमारे हृदय की समस्या उत्पन्न हो जाएगी आफ्टर सम टाइम। कुछ समय के बाद में हमको हृदय की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो ऐसे तेल हम बिल्कुल नहीं खाएंगे, ठीक है। तो अलग अलग कंट्रीज़ में नारियल के तेल से भी वो लोग बायोडीजल बनाते हैं। तो इंडिया में फ़िलहाल हम जेट्रोफा इस्तेमाल करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? जेट्रोफा होगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, भूमंडलीय तापन का कारण है, यानी global warming is due to. तो इसमें ऑप्शंस हैं हिमनदों में वृद्धि, कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि, कार्बन डाइऑक्साइड में कमी, वनों में वृद्धि। तो इस क्वेश्चन को अगर हम समझें कि किस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग होती है, किस तरीके से हमारे आसपास जहाँ पे हम रहते हैं, जिस जोन में हम रहते हैं, वहाँ पे किस तरीके से तापमान बढ़ता है। अब यहाँ पे आप समझिए, तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए थोड़ी सी बात हम करते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारी अर्थ है, और अर्थ पे जो प्रकाश आता है, जो हीट आती है, वो कहाँ से आती है? वो सूर्य से आती है, वो सन से आती है। सन से हीट हमारी पृथ्वी पर आती है। कुछ हीट ऐसी होती है जो बाहर निकल जाती है, लेकिन कुछ हीट ऐसी होती है जो पृथ्वी उसको एब्जॉर्ब कर लेती है और वो यहीं फंसी रहती है। और एब्जॉर्ब करती कैसे है? हमारी पृथ्वी पर कुछ विशेष प्रकार की ग्रीन हाउस गैस पाई जाती है, कुछ ऐसी ग्रीन हाउस गैस पाई जाती हैं जो उस हीट को, उस ऊष्मा को पकड़ लेती हैं, ट्रैप कर लेती हैं। तो ऐसी ग्रीन हाउस गैस को हम नाम क्या देते हैं? जैसे मीथेन, जिसको हम बोलते हैं सी एच फोर, या फिर सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड। तो ऐसी सारी गैसेस जो हैं जो हीट को, ऊष्मा को पकड़ के रखती हैं, उनको हम बोलते हैं ग्रीन हाउस गैसें। ठीक है, तो इस तरीके से गर्मी हमारे पृथ्वी पर बनी रहती है। तो अगर हमारी पृथ्वी पर गर्मी बनी रहेगी तो इससे दिक्कत क्या होगी? जो हमारा ग्लेशियर होंगे अर्थ पे वो मेल्ट करेंगे, और जितने भी ऐसे क्षेत्र हैं, जितने ऐसे कंट्रीज हैं जो समुद्र के आसपास तटीय क्षेत्रों में रहते हैं, बसे हुए हैं, तो उन कंट्रीज में बाढ़ आएगी और समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो फाइनली जो आपके सामने क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा? तो अब इसका आंसर आप इजीली निकाल लेंगे कि इसका आंसर सही क्या होगा। तो इसका आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि। अगर सी ओ टू के स्तर में वृद्धि होगी तो फाइनली ग्लोबल वार्मिंग उत्पन्न होगी। ठीक है, तो आपके सामने स्क्रीन पर एक क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है? यानी which of the following has the largest biodiversity. तो आपके पास ऑप्शंस हैं, इन ऑप्शंस को आप लोग सही तरीके से सुनिएगा और स्क्रीन पर देखिएगा। पहला ऑप्शन है शीतोष्ण पर्णपाती वन बायोम, दूसरा ऑप्शन है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन बायोम, तीसरा ऑप्शन है शीतोष्ण घास प्रदेश बायोम और चौथा ऑप्शन है सवाना बायोम। तो इस क्वेश्चन को अगर हम सॉल्व करें तो हमको थोड़ा सा डायग्राम बनाना पड़ेगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं सर्वाधिक जो जैव विविधता है वो कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी अगर रिच कोई कंट्री है तो वो कौन है? ब्राज़ील है। और वो क्यों ब्राज़ील है? क्योंकि वहाँ पे अमेज़न फॉरेस्ट हैं और अमेज़न फॉरेस्ट जो हैं उनमें बहुत ज़्यादा मात्रा में स्पीसीज पाई जाती हैं। तो स्पीसीज के लिए अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा वहाँ डाइवर्सिटी है। आपके सामने स्क्रीन पर ये आप देख रहे हैं कि ये पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है और इस पृथ्वी के जो बिल्कुल डिवाइड करती है रेखा, इस पृथ्वी को जो दोनों तरफ से डिवाइड करती है उसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री विषुवत रेखा। ठीक है, जीरो डिग्री विषुवत रेखा इक्वेटर बोलते हैं। और इक्वेटर के जस्ट ऊपर यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये लाइन और जस्ट नीचे ये होती है उष्णकटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल। तो ये ट्रॉपिकल है, उष्णकटिबंधीय है, और इसके ऊपर जब आप जाएंगे तो यहाँ पे हम बोलते हैं शीतोष्ण, ठीक है। तो ये शीतोष्ण होती है, टेम्परेट होती है। अब आप जरा बताइए, सूर्य, यहाँ पे सूर्य है, सूर्य की जो सनलाइट है वो डायरेक्टली कहाँ पे आती है? डायरेक्टली विषुवत रेखा पे आती है और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आती है, और फिर धीरे धीरे वो ऊपर की ओर जाती है। तो यहाँ पे आप देखिए, जो सबसे ज़्यादा मात्रा में हीट होगी वो कहाँ पे होगी? वो इस क्षेत्र में होगी, ठीक है। यानी सबसे अधिक मात्रा में जो ऊष्मा है वो इस क्षेत्र में होगी। कहाँ पे? विषुवत वाले क्षेत्र में और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होगी। अगर हम बात करें इंडिया, इंडिया कहाँ पड़ता है? इंडिया पड़ता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में, यानी जो कर्क रेखा है वो इंडिया से होते हुए गुजर जाती है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस आ सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे स्टेट हैं जिनसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी जो कर्क रेखा है वो गुजरती है। तो इसके लिए एक ट्रिक है जो आप याद कर सकते हैं और काफ़ी लोग इसको याद भी किए हुए हैं। मित्र पर गमछा झार, मित्र पर गमछा झार। तो इस तरीके से आप भारत में गुजरने वाले सभी जो स्टेट्स हैं जिससे होकर के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा गुजरती है, आप ध्यान रखेंगे। मी का मतलब है मिजोरम, त्रा का मतलब है त्रिपुरा, पा का मतलब है पश्चिम बंगाल और रा का मतलब है राजस्थान, गा का मतलब है गुजरात और मा का मतलब है मध्य प्रदेश और छा का मतलब छत्तीसगढ़ और झा का मतलब झारखंड। तो कितने स्टेट हो गए? तो टोटल हो गए एट स्टेट, ठीक है। One two three four five six seven और एट। तो हमारे इंडिया में आठ राज्यों से होकर के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। तो आप ध्यान रखेंगे, मित्र पर गमछा झार यानी मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। तो आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे जितने भी, अब यहाँ पे जो भी क्षेत्र होंगे वहाँ पे सर्वाधिक वर्षा होगी, ठीक है। यानी ऐसे क्षेत्र यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा हीट पड़ेगी तो उससे जो वाटर बॉडीज होंगी, जहाँ पे जल निकाय होंगे, वो क्या करेंगे, पानी को इवेपोरेट करेंगे, पानी को, पानी का वाष्पीकरण होगा और उससे क्लाउड बनेंगे और वर्षा होगी। तो ऐसे क्षेत्रों में चौबीस घंटे में एक बार वर्षा अवश्य होती है। तो इसीलिए यहाँ पे जो वन होंगे वो वर्षा वन होंगे और वहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में स्पीसीज में डाइवर्सिटी पाई जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, तो आप लोग बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा।
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन बायोम, यानी tropical evergreen rain forest biome, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। तो आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मृदा का निर्माण लावा द्वारा होता है? कौन सी ऐसी मृदा है जिसका निर्माण लावा द्वारा होता है? तो आप लोग जानते होंगे लावा और मैग्मा दो टर्म ऐसे होते हैं, लावा और मैग्मा ये क्या होता है, इसको हम समझते हैं कि लावा और मैग्मा में डिफरेंस क्या होता है। जैसे मान लीजिए पृथ्वी के अंदर जितना हुआ, जितना भी पिघला हुआ पदार्थ है, पृथ्वी के अंदर जितना भी पिघला हुआ पदार्थ है उसको हम बोलते हैं मैग्मा, उसको हम मैग्मा कहते हैं। लेकिन अगर वही मैग्मा, वही पिघला हुआ पदार्थ जब पृथ्वी की सरफेस पे आता है और बहता है, उसको हम बोलते हैं लावा, उसको हम लावा कहते हैं। तो आप लोग ध्यान में रखेंगे कि जो पृथ्वी के अंदर पिघला पदार्थ है वो पृथ्वी के अभी अंदर है, उसको हम बोलते हैं मैग्मा। और वही जब पदार्थ पृथ्वी की सतह पर आता है, ज्वालामुखी के द्वारा ज्वालामुखी फटते हैं तो लावा निकलता है। तो वही तो जो मैग्मा होता है वो सरफेस पे जब पहुंचता है और बहता है उसको हम बोलते हैं लावा। और जब वो लावा कुछ समय के बाद में ठंडा हो जाता है और वो जम जाता है तो उससे बनती है अग्नेय चट्टान। कौन सी बनती है? अग्नेय चट्टान बनती है। और उस अग्नेय चट्टान, जो अग्नेय चट्टान होती है उसका धीरे धीरे वेदरिंग होती है, उसका धीरे धीरे क्षय होता है और उससे बनती है काली मिट्टी। और जो काली मिट्टी होती है उसमें कपास की खेती जो है वो ज़्यादा की जाती है। और काली मिट्टी को हम बोलते हैं रेगुर सॉइल। क्या बोलते हैं? रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं। तो इसका आंसर करेक्ट क्या होगा? काली मिट्टी होगा। तो आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है और इसमें लिखा हुआ है कि वायुमंडल की कौन सी परत प्रकाश की पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी की सतह पर आने से रोकती है? और इसमें ऑप्शंस आपके सामने हैं समताप मंडल, क्षोभ मंडल, आयन मंडल और मध्य मंडल। तो कौन सी ऐसी लेयर है जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर रोक लेती है? अब जैसा कि यहां पे आप लोग देखिए, आपके सामने डायग्राम के द्वारा हम समझेंगे कि किस तरीके से इसका करेक्ट आंसर होगा।
ये लेयर है जहां पे हम रहते हैं, इसको हम बोलते हैं, ये है क्षोभ मंडल। ये क्षोभ मंडल है, यहाँ पे हम रहते हैं। जितने भी मौसम में जो परिवर्तन होते हैं वो यहीं पे होते हैं और CO2 का जो लेवल होता है वो भी यहीं पे होता है। लेकिन जैसे जैसे हम क्षोभ मंडल में ऊपर की तरफ जाते हैं वैसे वैसे तापमान में गिरावट आती है। और इसके बाद में अगला है समताप मंडल। समताप मंडल, समताप मंडल में एक विशेष प्रकार की गैस पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं ओजोन, यानी O3। ठीक है, ओजोन ये गैस पाई जाती है। ये एक परत बनाती है, एक लेयर बनाती है। ओजोन के बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियो में काफ़ी अच्छे तरीके से समझा था, तो अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो आप लोग पहले उसको ज़रूर देखिएगा। ओजोन की अगर हम बात करें तो कहाँ पे होती है? समताप मंडल में पाई जाती है। सूर्य से आने वाले जितने भी यूवी, जितनी भी यूवी रेज होती हैं उनको ये पकड़ लेती है, ट्रैप कर लेती है, लेकिन पृथ्वी तक आने नहीं देती है। और यहाँ पे ये हीट होती रहती है। जैसे जैसे ये यूवी रेज को पकड़ती है, ट्रैप करती है, वैसे वैसे यहाँ पे गर्मी बढ़ती रहती है। तो अगर हम यहाँ पे देखें कि जिस क्षेत्र में इस लेयर में अगर छिद्र होगा तो उस क्षेत्र में परावैग्निक किरणें जो है वो आएंगी और वहाँ पे उस पर्टिकुलर एरिया में समस्या उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि ये जो किरणें होती हैं ये बहुत ही हानिकारक होती हैं। हमारे डीएनए के अंदर भी ये म्यूटेशन उत्परिवर्तन कर सकती हैं, तो बहुत ही हानिकारक किरणें होती हैं परावैग्निक किरणें। आगे हम बात करेंगे फिजिक्स में स्पेक्ट्रम की, जब बात करेंगे तो हम वहाँ समझेंगे गामा के बारे में, और समझेंगे हम एक्स रेज के बारे में, और समझेंगे हम यूवी रेज के बारे में, और समझेंगे हम आईआर रेज के बारे में, और समझेंगे हम माइक्रोवेव रेज के बारे में। तो कौन कौन सी स्पेक्ट्रम में ये किरणें होती हैं और इनका इस्तेमाल कहाँ होता है, कितनी हानिकारक होती हैं। तो आप लोग जानते होंगे कि जो ओजोन लेयर की वो जो मोटाई होती है उसको हम कैसे नापते हैं, उसको हम डॉब्सन यूनिट के ज़रिए मापते हैं। और कौन सा ऐसा प्रोटोकॉल हुआ था, कौन सा ऐसा समझौता हुआ था जिसमें बात की गई थी ओजोन परत को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो आप लोग कमेंट में ज़रूर करिए, क्योंकि ये सारी बातें मैंने पिछले वीडियो में की थी, ठीक है। और समताप मंडल के अगर हम ऊपर की बात करें तो समताप मंडल के ऊपर मध्य मंडल होता है। यहाँ पे जो तापमान होता है वो माइनस में 80 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है या फिर माइनस में 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है, यानी यहाँ पे अत्यधिक सर्दी होती है। और इसके ऊपर फिर आता है हमारा तापमंडल।
और यहीं पे आयन होते हैं, यहीं पे आयन होते हैं, ठीक है। आयंस जो हम आयन मंडल बोलते हैं, वो ताप मंडल को हम बोलते हैं आयन मंडल, क्योंकि यहाँ पे आयन होते हैं। और आयन करते क्या है, जितने भी हमारे डिश एंटीना होते हैं, जो भी हम टाटा स्काई या जो भी हम डी टू एच इस्तेमाल करते हैं, वो आयन मंडल से ही रिफ्लेक्ट होकर के सिग्नल आते हैं, ठीक है। तो जो मैक्सिमम सैटेलाइट होते हैं, जो मैक्सिमम सैटेलाइट हैं, वो आयन मंडल में ऑर्बिट में शिफ्ट किए जाते हैं। और इसके बाद में फिर आता है बहिर्मंडल। क्या आता है? बहिर्मंडल आता है, यानी एक्सोस्फीयर आता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि हमारे वायुमंडल में कुल कितने परतें होती हैं, कुल कितने लेयर होते हैं, तो आप क्या बोलेंगे? पांच होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फीयर, समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फीयर, मध्य मंडल यानी मेसोस्फीयर, और ताप मंडल यानी थर्मोस्फीयर, और बहिर्मंडल यानी एक्सोस्फीयर। और अगर आपसे पूछे कि आयंस कहाँ होते हैं, आयन, तो आयन होते हैं तापमंडल में। और अगर आपसे पूछे कि ओजोन गैस, ओजोन लेयर कहाँ पे होती है, तो वो होती है समताप मंडल में, ठीक है। ओजोन लेयर में जो छिद्र है वो कहाँ पे है, वो उत्तरी पोल पे है या फिर दक्षिणी पोल पे है? इसका आंसर आप लोग कमेंट में करेंगे। और वो कौन सी गैस है जो ओजोन लेयर में छिद्र के लिए उत्तरदायी है, ये सारी बातें हम कर चुके हैं पिछले वीडियो में। आई होप कि आप लोग इन सारे क्वेश्चंस का आंसर कमेंट में ज़रूर लिखेंगे, जिससे बाकी लोग भी मोटिवेट होकर के आंसर करें, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके क्वेश्चंस अच्छे लगे हों और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर।